आपकी मदर है और आपकी गुर्फ्रेंट है दोनूं को जब देखते हो तो अंदर जो reactions है वो एक जैसे होते हैं अलग-अलग होते हैं अलग-अलग होते हैं क्योग यह relationship कहाğın defined है मन में या मुद्धी में बुद्धी में इसको बरी की से समझ लो मन क्या कहता है मन को इससे कोई मतलब नहीं है कि क्या है क्या नहीं है मन मतलब वो experience इसके पीछे भागेगा यह मन की फित्रत है जिसको बतला नहीं जा सकता किसी हालत में लेकिं मैंने भी क्या कहा कि बुद्धी मन से लग गुना तदा पावफुल है तो मन के स्तर पे चाए आपकी मदर हो चाए गर्फरेंड हो दोनों ही एक body है मन में क्या फर्क है मन के लिए कोई फर्क नहीं है सिरफ बुद्धी में ये बैठने की वज़े से कि वो मा है वो ही body जो देखने में बिल्कुल मिलती जुलती है किसी और body से हमको अलग दिख रही है क्या फर्क आया है कुछ भी फर्क नहीं है मन के लेवल पे बुद्धी के लेवल पे फर्क आ गया सब कुछ बदल गया सब कुछ बदल गया reactions बदल गया touch करोगे मदर को अलग तरह की feeling होगी देखोगे मदर को अलग तरह की feeling होगी मदर की आवाज सुनोगे अलग तरह की feeling होगी girlfriend को देखोगे सुनोगे touch करोगे अलग तरह की feeling होगी क्या हो रहा है मदर को जब ऐसे touch करते हो तो ऐसी feeling क्यो नहीं होती बुद्धी में संसकार पड़े है हमारे यहां पे इंडिया में या इस्ट में यह जो संस्कार है यह बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग है मा मतलब भगवान का रूप तो ऐसा ख्याल आ ही नहीं सकता सपने में भी नहीं आ सकता आज तक ऐसा किसी को सपना भी नहीं आया होगा I can bet इसको बुद्धी बोलते है तो अगर एक बात आपको बारीकी से समझ आ जाए मन की कोई वकात नहीं है आपके बुद्धी के सामदे आपको समझ आ जाए कि यह जो मैं खाने वाला हूँ यह मेरे लिए सही नहीं है अब मन क्या करेगा? नहीं खारा आपको समझ आ जाए कि शादी के बाद अगर यह मेरी वाइफ है तो बस इसके साथ तो सिर्फ इसके साथ समझ आ जाए यह बात बारीकी से समझ आ जाए तो क्या होगा? आप किसी को भी देखते रहो कुछ नहीं होने आला कोई रियक्शन ही नहीं उठेगा अंदर से रियक्शन उठने बंद हो जाएगे मन जीरो हो जाएगा इसको बुद्धी बोलते है आज कल हो क्या रहा है? जिस तरह की दुनिया बन गई है जिस तरह की मूवीज आ रही है जिस तरह की बाते हो रही है किसी को देख करके कुछ भी खाया लाने लग जाएगे अब आप मर गए आप फस गए अब आपको मरने से कोई नहीं बचा सकता आप समझ गए? अब आपके जो decisions होंगे life में वो किसके base पे होंगे? आपकी मन के base पे आपकी बुद्धी के base पे? और जो भी आपमी अपने मन के base पे decisions लेगा वो आज नहीं तो कल मरेगा आपकी wife है आपके घर में जिसके साथ में आपकी बहुत अच्छी relationship है ओफिस में कोई colleague है मन उसकी तरह भाग रहा है अब क्या करोगे? कैसे रोकोगे इस मन को? मर गए ना? उदर बहुत अच्छी relationship है अच्छी relationship गई तेल लेन है इधर मन मन की वज़े से मतलब कि कुछ seconds के pleasure के लिए आपने अपनी पूरी जिंदीकी खराब कर ली और इस colleague ने भी आपको लात्मारी कैसे सहाईड हो जो अपनी बीबी का नहीं हो मेरा क्या होगा? खतम क्या हुआ? पूरी लाइफ की दजियां उड़ा दी ने एक शेकट के अंदर अंदर किसने उड़ाई? किसी और ने? जो भार वो फीमेल थी उसने? आप ही के अपने मन ने इड हास तो बी आपसोलूटली क्लियर आपसोलूटली क्लियर कि क्या सही है, क्या गलत है और जब इसको पूरी तरह से आप पकड़ लेते हो अभी एक दिन में नहीं होने आला अब अभ्यास क्या है? इसको ध्यान से समझू अभ्यास को विवेक भी बोलते है अभ्यास लोग क्या मतलम निकालते हैं? आपका मन किसी की तरह भाग रहा है, उसको रोको अरे, आप जितना रोकोगे, उतना और चाहता भागेगा कभी करके देखना आपका मन, आप एक मेल हो जो यंग हो, किसी फीमेल की तरह भाग रहा है अट्रैक्ट हो रहा है क्या होगा? रोको उसको नहीं, मन को वहाँ जाने से रोकना है नहीं, नहीं मन उसको अरे, आपको प्यार हो जाएगा उसलगी से आँ समझगेगे? यह Love at first side है क्या? जितना आपको रोका जाएगा जितना आपके घरवाले आपको रोकेंगे जितना आप अपने आपको रोकोगे उतना ही आप और अट्रैक्ट होते चले जाओगे उसकी तरफ इसको अभ्यास नहीं बोलते हैं इसको अभ्यास अभ्यास मतलब क्या विवेक बुद्धि आपका मन किसी की तरह भाग रहा है बुद्धि को बीच में ले आओ समझ को बीच में ले आओ रियालिटी को बीच में ले आओ देखो क्या होगा उसके end तक जाओ कि मैं क्यों पागल हो रहा हूं उसके पीछे किसलिए मेरी एक girlfriend है जिसके साथ मैं already serious हो तो इससे होगा क्या यह जहाँ पर मेरा मन भाग रहा है इससे होगा क्या अपनी life के साथ क्यों खेलूं क्यों फसू जागर के एक ऐसी situation में जहाँ पर ना मैं यहां का रहूं ना मैं वहां का रहूं समझ पा रहे हो, simple है न तो इस बुद्धी के थुरू आप उस पूरी situation को as it is देख रहे हो कि ठीक है यह हुआ मन क्या करता है वो सिर्फ अभी के बारे में सोचता है मन सिर्फ यह कहेगा हाँ ठीक है अभी बस कता हूँ अपनी habit के थुरू चले चले जा रहे हो तो यहां पर बहुत strong करना पढ़ेगा अपनी बुद्धी को strong words बोलने पढ़ेंगे बुद्धी से मन को तो मन ढहे जाएगा मन को जैसे खत्रा नजर आएगा मन अतियाँ डाल देगा अभी मन को मजा नजर आ रहा है इसलिए मन भाग रहे है मन को तुछा सा डरा दो पीछे आगर करके साइड में बैठ जाएगा बुद्धी से अपनी समझ से इसको समझ पोटे है वेरी गुड पॉइंट देखो इसको भी ध्यान से समझो क्या होता है तो कि जो भी आप बाते कर रहे हो ना वो सारी बाते में अपनी लाइफ में उतार चुका हूँ तो आए रिलेट टो वाट या सेंग कभी भी मन के साथ बड़े पंगे मतलो जब तक कि आपकी बुद्धी बहुत जादा स्ट्रॉंग ना हो जाए अभी 99% आपका मन हावी है आपके उपर एक परसंट बुद्धी काम कर रही है तो इस एक परसंट से आप 99% को कैसे समाल लोगे तो क्या करो शुरू में छोटे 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 चिंजिस करो मन के लेवल पे छोटे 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 चिंजिस करो बच्पन से आज तक आपको एक पर्टिकुलर तरह के खाने की आदत पड़ी हुई है अब आप डाइटिंग के नाम पे कुछ और खाने लग जाओ क्या होगा खालो सब कुछ ऐसा ही होता है इसका तोड क्या है बुद्धी से आप ये समझो कि जरूरी नहीं है कि मेरे को लग रहा है कि रात को फूर्ट्स खाना अच्छा है तो हो मेरे लिए अच्छा हो अब ये मैं फैक्त के बेस पे बात कर रहा हूँ मेरे हिसाब से रात को फ्रूट खाना बहुत गलत है फ्रूट्स खाने का या कुछ भी मीठा खाने का जो बेस टाइम होता है वो होता है सुबह उठते ही उस टाइम पर बॉड़ी का मेटबॉलिजम गिरा हुआ है उसको उठाना है अब यह सब बाते में कहां से कर रहा हूँ मन के लेवल से, बुद्धी के लेवल से डाइट का गोल्डन डूल क्या है नेवर मेक मेजर चेंज़े इन या डाइट वो ना आपकी बॉड़ी के लिए अच्छा है ना आपके माइंड के लिए अच्छा है हमारी अब्रिंगिंग जिस हिसाब से हुई है उसके पीछे एक बहुत बड़ा एक लॉजिक है कि किसी पर्टिकुलर एरिया में इस तरह का खाना क्यों बनता है उसके पीछे लॉजिक है कि वहाँ पर सर्दी ज्यादा है यहाँ पर इस तरह का खाना क्यों है जिसमें saturated fat बहुत जादा है तो ऐसा oil डालो जिसमें poofa और moofa जादा है poofa होता है polyunsaturated fatty acids moofa होता है monounsaturated fatty acids ऐसा oil डालो उससे क्या होगा? वो oil अच्छा है वो आपकी body का जो fat है उसको घटाएगा जाधा तर हम कैसे चलते हैं? जातर मैं देखा लड़कियों को especially weight के according चलती है कि हर रोज अपना weight check कर रहे है मेरा weight कितना काम हुआ? weight कम होना अच्छा नहीं है आपकी health के लिए जो muscles होती है थोड़ी सी भी घटी तो आपका weight कम हो जाएगा 3 kg fat आपका बहुत ज़दा घटा तो आपका weight कम होगा 1 kg आप समझ गए? निकालना क्या है body में से? fat को निकालना है muscle को भढ़ाना है तो आपको क्या पता आप अपना weight कैसे गिरा रहे हो? fruits खाओ गो उसमें protein तो है नहीं हुआ क्या? fat तो भढ़ रहा है और muscles घट रही है आप सुपर उठकर करके अपना weight देख रहे हो करें, औरे मेरा weight loss हो गया इस weight loss का करोगे क्या? body में 1000 तरह की problems आ जाएंगी ये बुद्धी बुद्धी क्या करेगी?